हेलो फ्रेंड्स, आज ना मैं आपके साथ चना दाल की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो हम पंजाबी घरों में ना चाहे रोज़ बना लो फिर भी मन नहीं भरता, इतनी टेस्टी बनती है। देखिए मैं आपको बताती हूँ मैं कैसे बनाई है। यहाँ मैंने एक कटोरी चना दाल ली है, जिसे मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगो दिया है। अब उसका वो पानी मैंने निकाल के बाकी चना दाल डाल दी है मैंने प्रेशर कुकर में, और कुकर में ही मैंने साथ में डाल दिया है अदरक, लहसुन, चॉप करा प्याज और टमाटर, साथ में ही डाल दो। और ये है सीक्रेट इंग्रेडिएंट अमृतसरी वड़ी, इसको इस तरह हाथ से क्रश करके ये भी मैंने कुकर में डाल दी है। अब साथ में मैं डालूँगी घिया, आधी घिया मैंने यहाँ पर चॉप करके इसमें डाल दी है। साथ में रेगुलर मसाले हैं, नमक है, जीरा है, हींग है, जो आप डालते हो ना दाल में वो सब डाल देना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर डालेंगे इसमें देसी घी, एक से दो चम्मच देसी घी के डालिए और कुकर की लिड लगा के इसके रख दीजिए प्रेशर कुकर मीडियम फ्लेम पर। जब चार से पाँच विसल आ जाए तब आप खोल के देखिए दाल इस तरह से होगी। अभी ये दाल खड़ी खड़ी लग रही है तो हम इसे लो फ्लेम पर इस तरह चलाते जाएँगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और एक गाढ़ी सी और मज़ेदार सी दाल तैयार हो। अब ऊपर से जो तड़का लगाना है, एक मैंने तड़का पैन में लिया है देसी घी खूब सारा, जिसमें मैंने डाला है जीरा, हींग और कसूरी मेथी, और गैस बंद करके डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च। देखिए मेरी गैस बंद है, नहीं तो ना जो मिर्च का रंग है वो एकदम काला पड़ जाता है। और ये तड़का डाल देंगे हम हमारी चना दाल के ऊपर। ये देखिए बस दो मिनट इस तरह से चलाइए और कंसिस्टेंसी आप अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। अगर गाढ़ी लग रही है तो गर्म पानी ऐड कीजिएगा, याद रखिएगा चीज़ जब पक जाती है तो उसमें गर्म पानी ऐड करके उसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करी जाती है। तो देखिए कितनी सिंपल है, एक तो जल्दी बड़ी बन जाती है कि सब चीज़ें हमने बीच में डाल दी और इसका स्वाद इतना अमेजिंग है ना कि आप इसे रोज़ खा सकते हैं। एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर करना भूलिएगा मत।